जोतिश ग्यान चैनल के सदस्यवन अपना प्यार देने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जोतिश ग्यान चैनल को और इस बैल आइकन को दमाएं ताकि अपलोड वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले नमस्कार मित्रो मैं आचारिय अबिज्श शर्मा हमारे आपके हम सब के चैनल जोतिश ग्यान में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मेश राशी के जातकों के लिए वर्ष 2018 का अंतिम महा अतार्थ दिसंबर महा कैसा रहेगा इस वीडियो में हम बात करेंगे दिसंबर महा में मेश राशी के जातकों को क्या लाब देखने को मिलेंगे किन-किन बातों का रखना होगा ध्यान शुबरंग, शुबदिन, शुबअंग जो आपको देंगे करियर में सफलता साथ ही एक महा उपए जिसे दिसंबर महा में कर आप बना सकते हैं अपना लखी चाम तो आईए एक नजर डालते हैं मेश राशी वाले जातकों के लिए दिसंबर महा में ग्रहों की गोचर इस्थिति क्या दे रही है संकेत मेश राशी वाले जातकों की गोचर इस्थिति में चतुर्थ भाव में राहु इस्थित रहेंगे सब्तम्भाव में तुलाराशी में शुक्रिस्तित होकर पंच महापुरुष योगों में से एक महापुरुष योग का निर्मान करेंगे जिसे हम मालव या महापुरुष नाम के योग से जानते हैं तो वहीं अश्टम्भाव के अंदर सूरिय बुद्ध और गुरु की यूती रहेगी 15 दिसंबर तक सूरिय अश्टम्भाव के अंदर रहेंगे वे 15 दिसंबर के बाद में ये धनुराशी में प्रवेश कर जाएंगे और यहीं से मलमास प्रारंब हो जाएगा जो की 15 जनवरी तक रहेगा तो वहीं दश्टम्भाव के अंदर केतु इस्टित रहेंगे कारिय करते हुए दिखाई देंगे किसी भी प्रकार के निर्णय फिर चाहे वो कारिय से संबंदित हो या परिवार से दिसंबर माह में मेश राशी वाले जातक पूर्ण आत्मविश्वास के साथ निर्णय लेते हुए दिखाई देंगे धनियोग में वरद्धी देखने को मिलेगी वै कुटुम्ब परिवार में देखने को मिलेगा यश्मान और प्रतिष्टा वाणी रहेगी मधूर दिसंबर माह में मेश राशी वले जातकों को थोड़ी महनत अधिक देखने को मिल सकती है छोटे भाई बैनों से भी आपको इस समय के अंदर अपने अच्छे व्यवहार रखने चाहिए अन्यथा देखने को मिल सकता है छोटा मुटा मनमुटाओ वहीं यदि आप व्यापारी की यात्रा के लिए निकल रहे हैं तो पूर्ण रूप से कार्यश अली बना कर निकलें अन्यथा यात्रा संबंदेत व्यर्थ परिणाम देखने को मिल सकते हैं दिसंबर माहमे मेशराशी वाले जातकों को भोतिक सुक में परिपुणता देखने को मिलेगी माता का स्वास्त यदि काफी समय से खराब था तो देखने को मिलेगी पुष्टता वही माता से यदि मनमुटाव चल रहा था तो देखने को मिलेगी प्रेम संबंदों में मधुरता जिन मेशराशी वले जातकों का विवा हो चुका है और उनकी संतान है तो अपनी संतान का शिक्षा संबंदित 15 दिसंबर तक रखना होगा थोड़ा ध्यान वहीं पेट संबंदित समस्याइं भी 15 दिसंबर तक देखने को मिल सकती है 15 दिसंबर के बाद किसी भी प्रकार की समस्या देखने को नहीं मिलेगी वह हो सकता है आकस्मिक धनलाब दिसंबर माह में मेश राशी वाले जातकों को चाहिए कि यदि किसी प्रकार का लोन, कर्ज, इत्यादी लेने की सोच रहे हैं और यदि बहुत जादा आवशकता ना हो या थोड़ा समय और निकाल सकते हो तो दिसंबर माह आपको निकालना चाहिए उसके पस्चात में ही किसी प्रकार का कर्ज या लोन अप्लाई करें सब्तमभाव में पंच महापुरुष योगों में से एक महापुरुष योग का निर्मान कर रहे हैं शुक्र द्यंपत के योग में परिपुनता प्रदान करेंगे देनिक रोजगार में देखने को मिलेगी व्रद्धी मेशराशी वाले वे जातक जो पार्टनर्शुप में काम कर रहे हैं या काम करने की सोच रहे हैं उन्हें देखने को मिलेंगे अत्यांत स्रेस्ट कारी लाब दिसम्बर माह में मेश राशी वाले जातकों के खर्च भी बहुत होंगे तो अर्निंग भी बहुत अच्छी रहेगे इस समय में मेश राशी वाले जातकों को चाहिए कि थोड़ा बहुत सेहत का रखें ध्यान अन्यथा मोसम का परिवर्तन आपको प्रभावित कर सकता है साथी मेशराशी वाले जातकों को इस समय में खान पीन का भी थोड़ा बहुत ध्यान रखना चाहिए दिसंबर माह में मेशराशी वाले जातकों का भाग्य परिपूनता से साथ देगा धार्म की यात्राएं देखने को मिल सकती है कर्म शेत्र में देखने को मिलेंगे स्रेस्ट मुकाम यहीं आप जॉब करते हैं तो जॉब के अंदर स्रेस्ट योग देखने को मिलेंगे तो वहीं व्यापार करने वाले मेश राशी के जातकों को देखने को मिलेगा व्यापार में लाब वहीं दूसरी तरफ हम बात करें यदि मेश राशी के उन जातकों की जो कर रहे हैं नोकरी की तलाश तो 15 दिसंबर के बाद स्रेस्ट परिनाम देखने को मिल सकते हैं एकादश वाव के अंदर मंगल के स्टति 22 दिसंबर तक मेशराशी वाले जातकों के लिए बड़ा ही शुफल प्रदाता रहेगी धनलाब देखने को मिलेंगे बड़े भाई बैनों से देखने को मिलेगी संबंदों में मदुरता यदि आप एक विध्यारती है तो यह समय आपके लिए स्रेस्ट फल प्रदाता रहेगा तो वहीं मेशराशी वाली गर्बवती महीलाओं को 22 दिसंबर से पहले यदि डिलेवरी के योग बनते हैं तो पुत्र प्राप्ती के प्रबल योग देखने को मिलेंगे मैमुरी रहेगी बड़ी शार्प आकस्मिक किसी भी प्रकार के लाब देखने को भी मिल सकते हैं दिसंबर माह में मेशराशी वाले जातकों को विधेश यात्रा के योग भी बनते नजर आ रहे हैं मित्रो यहां मैं आपको बता दू यह फलादेश चंदर राशी पर आधारित है और जब मासिक फलादेश किया जाता है तो इसके अंदर चंदरमा का बहुत अधिक प्रभुत्व रहता है साथी यहां पर मैं आपको चंदरमा से संबंदित कुछ ऐसी डेट्स भी बता रहा हूँ जिसके अंदर आपको देखने को मिल सकता है थोड़ा बहुत उतार चड़ाओ क्योंकि चंदरमा जब भी चौथे याठवे बारवेस्तान के उपर जाते हैं तो व्यक्ति का मन थोड़ा बहुत उदास हो जाता है ऐसे में घबराने की किसी प्रकार की स्थिती नहीं है क्योंकि ओवरोल कहा जाए तो मेश राशी वाले जातकों के लिए दिसंबर मा बड़ा ही स्रेश्ट पूर्ण रहने वाला है तो मित्रों दिसंबर मा में जिन डेट्स का आपको विशेश रूप से रखना होगा थोड़ा बहुत ध्यान च्छे और साथ दिसंबर को चंद्रमा अश्टम में रहेंगे सोला सतरा को द्वादश वाव में रहेंगे तो वहीं 25 और 26 को चतरत वाव में रहेंगे ऐसे में आपको इन 6 दिवसों के अंदर थोड़े बहुत उतार चड़ाव देखने को मिल सकते हैं किन्तु यदि बात करें हम मेशराशी वाले जातकों के लिए ओवर्रोल रिजल्ट की तो ये मा मेशराशी वाले जातकों के लिए बड़ा ही स्रेस्ट पूर्ण raised की बात करें दि मेशराशी वाले जातकों के लिए दिसम्बर मा में शुबरंग की तो रेड वे ग्रीन शुबरंग मानने है बताए गए अंक वे कलर का उपियोग कर आप बना सकते हैं इन्हें अपना लखी चाम तो आई ये जान लेते हैं मेश राशी वाले जातकों के लिए एक महा उपाय जो की दिसंबर माह में करने से देखने को मिलेंगे स्रिस्ट लब तो मित्रो मेश राशी वाले जातकों को चाहिए कि दिसंबर माह में भगवान शिव का पूजन करें नित्य संबव हो तो भगवान शंकर को जलर्पित करें अन्यथा सोमवार के दिन अवश्य भगवान शंकर का पूजन करें दिखने को मिलेंगे स्रिस्ट लब कल इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम बात करेंगे व्रश राशी वाले जातकों के बारे में आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई है जानकारी आपको पसंद आएगी अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चनल को सबस्क्राइब करें धन्यवाद